गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ट्रांसक्रिप्शन के बारे में। ट्रांसक्रिप्शन का मतलब सिंपल लैंग्वेज में ये होता है कि किसी भी मैसेज को आप दूसरी लैंग्वेज में अगर लेकर आते हैं, सपोज़ करिए कि आप हिंदी में कोई बात कर रहे हैं, उसी बात को अगर आप इंग्लिश में कह रहे हैं तो वो आपकी एक ट्रांसक्रिप्ट बनती है। मैसेज वही है लेकिन उसकी लैंग्वेज अलग है। ठीक उसी तरह डीएनए में जो मैसेज होता है वो डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स के फॉर्म में होता है। अगर उसी मैसेज को राइबोन्यूक्लियोटाइड्स के फॉर्म में लाना हो, यानी आरएनए की लैंग्वेज में लाना हो, तो जो आरएनए बनेगा उसको हम ट्रांसक्रिप्ट कहेंगे और आरएनए बनने की इस प्रोसेस को हम ट्रांसक्रिप्शन कहेंगे। तो मॉडर्न सेंट्रल डॉगमा जो मॉलिक्यूलर बायोलॉजी का दिया था, क्रिक ने सबसे पहले प्रपोज किया था। सेंट्रल डॉगमा का मतलब सेंट्रल टेनेट, यानी वो सेंट्रल पॉइंट जिसके इर्द गिर्द पूरी मॉलिक्यूलर बायोलॉजी घूमती है। और वो उन्होंने जो प्रपाउंड किया, जो उन्होंने बताया, वो ये था कि डीएनए अपने आप को रेप्लिकेट कर सकता है और ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम के थ्रू या आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम के थ्रू डीएनए से आरएनए बनता है और आरएनए से ट्रांसलेशन होकर प्रोटीन बनता है। वक्त के साथ साइंट, कुछ और साइंटिस्ट ने हमें ये बताया कि आरएनए से भी डीएनए बनाया जा सकता है और एंजाइम जो होगा वो होगा रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। और कुछ ऐसे केसेस हैं वायरसेस में कि आरएनए अपने आप को रेप्लिकेट कर सकता है, यानी जो क्रिक ने हमें सिर्फ बताया कि सिर्फ डीएनए ही रेप्लिकेट कर सकता है, यही बात सर्वसत्य नहीं है। आरएनए भी अपने आप को रेप्लिकेट कर सकता है, जैसा कि टीएमवी, टोबैको मोज़ेक वायरस के केस में। तो इस तरीके से ये मॉडर्न सेंट्रल डॉगमा बना। ओरिजिनल सेंट्रल डॉगमा में सिर्फ डीएनए रेप्लिकेट कर सकता था और डीएनए से आरएनए बन सकता था और आरएनए से प्रोटीन बन सकता था। यानी जो मैसेज डीएनए में था वो आरएनए से होता हुआ प्रोटीन के फॉर्म में तब्दील हो जाता है और वही हमारी बॉडी में यूजुअली एक फंक्शनल यूनिट होती है, ऐसा क्रिक ने बताया। और जो बाद में इसमें बदलाव आए वो ये आया कि आरएनए भी अपने आप को रेप्लिकेट कर सकता है डीएनए की तरह, जैसा कि कुछ वायरसेस के केस में है। और इवन डीएनए को भी आरएनए से बनाया जा सकता है और एंजाइम उस केस में होगा रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। तो हम देखते हैं कि दो स्ट्रैंड्स हैं डीएनए की, एक five prime to three prime में रहेगा और दूसरा three prime to five prime में एंटीसेंस स्ट्रैंड रहेगा। जब ट्रांसक्रिप्शन किया जाता है तो एंटीसेंस स्ट्रैंड से आरएनए बनता है।
एंटीसेंस स्ट्रैंड से आरएनए क्यों बनता है या जिस भी स्ट्रैंड से आरएनए बनता है उसको एंटीसेंस स्ट्रैंड क्यों बोलते हैं? क्योंकि सेंस स्ट्रैंड हमेशा conventionally five prime to three prime माना जाता है। क्यों माना जाता है? क्योंकि पूरी मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में जो मेजर प्रोसेसेस हैं, जैसे रेप्लिकेशन, जैसे ट्रांसक्रिप्शन, जैसे ट्रांसलेशन, ये सभी पूरी के पूरी processes five prime to three prime direction में प्रोसीड करती है। मतलब कोई भी डीएनए बनेगा तो उसमें जो नया न्यूक्लियोटाइड ऐड होगा वो थ्री प्राइम एंड पे ऐड होगा, आरएनए बनेगा तो राइबोन्यूक्लियोटाइड थ्री प्राइम एंड पे ऐड होगा। तो इस तरीके से सारी प्रोसेसेस का जो सेंस डेवलप होता है वो five prime to three prime direction में होता है, इसलिए उसको सेंस स्ट्रैंड कहा जाता है। और उसकी जो एंटी पैरेलल स्ट्रैंड है इसलिए उसको एंटी सेंस स्ट्रैंड बोला जाता है, जो कि three prime to five prime है। ट्रांसक्रिप्शन भी five prime to three prime direction में प्रोसीड करता है। खास बात यह है कि आरएनए जो बनाता है वो एंजाइम होता है आरएनए पॉलीमरेज, जो कि राइबोन्यूक्लियोटाइड्स को पॉलीमराइज करता है। वैसे ही जैसे डीएनए को पॉलीमराइज करने के लिए डीएनए पॉलीमरेजेस होते हैं, डीएनए पॉलीमरेजेस को काम करने के लिए प्राइमर की ज़रूरत होती है, जो कि उसको free three prime OH end provide करवाते हैं। अगर प्राइमर प्रोवाइड नहीं करवाया जाता तो डीएनए पॉलीमरेज शुरुआत ही नहीं कर सकते, लेकिन आरएनए पॉलीमरेज को अपने काम को शुरू करने के लिए किसी भी प्राइमर की कोई ज़रूरत नहीं होती। इस तरीके से आरएनए पॉलीमरेज डीएनए पॉलीमरेज से भिन्न है। बाकी प्रोसेस, जो प्रोसेस का केमिस्ट्री है, वो डीएनए में और आरएनए पॉलीमराइजेशन में ऑलमोस्ट सेम है। फ़र्क सिर्फ इतना है, डीएनए पॉलीमराइजेशन में डीएनटीपी काम आते हैं, यानी डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स काम आते हैं, और आरएनए प्रोसेसिंग में, सॉरी, आरएनए पॉलीमराइजेशन में राइबोन्यूक्लियोटाइड्स का पॉलीमराइजेशन होता है। अब हम बात करते हैं सबसे पहले ट्रांसक्रिप्शन यूनिट के बारे में। ट्रांसक्रिप्शन यूनिट डीएनए का वो हिस्सा है जो एक इंडिपेंडेंट ट्रांसक्रिप्शन को करवाने में मदद करता है या जिसके लिए वो रिस्पॉन्सिबल होता है। ये डीएनए की सीक्वेंस जो होती है वो चार हिस्सों में डिवाइडेड मानी जाती है। पहला प्रमोटर, दूसरा ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट, तीसरा कोडिंग रीजन और चौथा ट्रांसक्रिप्शन स्टॉप।
अगर इनमें से कोई एक भी हिस्सा नहीं होगा उस डीएनए के पार्ट में, डीएनए के हिस्से में, तो उसका ट्रांसक्रिप्शन नहीं हो सकता। अब इनके काम क्या हैं उनको हम डिटेल में वन बाय वन प्रोसीड करते हैं। जो प्रमोटर होता है वो वो हिस्सा है जहाँ पर आरएनए पॉलीमरेज बाइंड करता है। अगर प्रमोटर आप हटा लीजिएगा तो आरएनए पॉलीमरेज डीएनए पे बाइंड करके ट्रांसक्रिप्शन शुरू नहीं कर पाएगा। तो डीएनए के जिस हिस्से पर टाइटली बाइंड करके आरएनए पॉलीमरेज अपना काम करना शुरू करता है उसको बोलते हैं प्रमोटर। और जहाँ से वो ट्रांसक्रिप्ट बनाना शुरू करता है यानी आरएनए बनाना शुरू करता है, उसका जो पहला कोडोन है उस कोडोन को क्या बोला जाता है? Transcription start. Okay. और फिर कोडिंग रीजन एक्चुअली एक सिस्ट्रॉनिक पार्ट है यानी स्ट्रक्चरल जीन है जिसके मैसेज को ट्रांसक्राइब किया जाता है। यानी यूजुअली प्रमोटर का ट्रांसक्रिप्शन नहीं होता, प्रमोटर तो एक रेगुलेटरी पार्ट है और कोडिंग रीजन एक स्ट्रक्चरल जेनिक पार्ट है जिसका ट्रांसक्रिप्शन होता है। अब ये जो ट्रांसक्रिप्शन हो रहा है, इस ट्रांसक्रिप्शन का एंड होने के लिए एक मैसेज रहेगा, स्टॉप मैसेज रहेगा, और जहाँ से आरएनए पॉलीमरेज रिलीव हो जाता है उस मैसेज को डीएनए सीक्वेंस के छोटे से हिस्से को ट्रांसक्रिप्शन स्टॉप बोला जाता है। ठीक है। और जो ट्रांसक्रिप्ट यानी जो एमआरएनए बनेगा उसको हमेशा हम प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट बोला करते हैं। स्टार्ट कोडोन से जिधर आरएनए पॉलीमरेज मूव करेगा उधर बोलते हैं डाउन स्ट्रीम, और उसके अपोजिट डायरेक्शन को हम अपस्ट्रीम बोला करते हैं। अब हम बात करते हैं प्रोकैरियोट्स में ट्रांसक्रिप्शन के बारे में। तो सबसे पहले हमें प्रमोटर के बारे में जानना ज़रूरी है। प्रमोटर के तीन मेजर हिस्से हैं। डीएनए की वो सीक्वेंस है प्रमोटर जहां पे आरएनए पॉलीमरेज बाइंड करके अपना ट्रांसक्रिप्शन का काम शुरू करता है। इसमें तीन कंसेंसस सीक्वेंसेस हैं। पहली जो सीक्वेंस है उसको रिकॉग्निशन डोमेन बोला जाता है, जो कि माइनस थर्टी फाइव पोजीशन पर रहेगा। माइनस थर्टी फाइव का मतलब ये हो गया कि ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट से तकरीबन थर्टी फिफ्थ न्यूक्लियोटाइड अपस्ट्रीम लोकेशन पर लगभग एक सीक्वेंस होती है T T G A C A. ये five prime to three prime region में सीक्वेंस है। यहाँ पर आरएनए पॉलीमरेज की एक मेजर सब यूनिट होती है सिग्मा फैक्टर, वो टाइटली बाइंड करता है।
इसी तरीके से एक और कंसेंसस सीक्वेंस होती है T A T A A T. इसको बोलते हैं अनवाइंडिंग डोमेन, क्योंकि ए और टी से ये सीक्वेंस बनी हुई होती है <coughs> इसलिए इस सीक्वेंस को अनवाइंड करना यानी डीएनए की दोनों स्ट्रैंड को इस जोन में अनवाइंड करना काफ़ी आसान हो जाता है और ये माइनस टेन रीजन के आसपास लोकेटेड होती है। इसी को ही प्रिबनोव बॉक्स बोला जाता है। और अनवाइंडिंग डोमेन और रिकग्निशन डोमेन दोनों के बीच में एक क्रिटिकल गैप होता है तकरीबन 17 बेस पेयर का। इस क्रिटिकल गैप का होना बहुत ज़रूरी है। अगर ये क्रिटिकल गैप नहीं होगा तो आरएनए पॉलीमरेज प्रॉपरली पोजीशन नहीं हो पाएगा और उस प्रमोटर पे अपना काम नहीं कर पाएगा। और तीसरा जो कंसेंसस सीक्वेंस होता है वो कैट बॉक्स, सी ए टी। इसमें जो एडेनिन होता है यहाँ से ट्रांसक्रिप्शन होना शुरू होता है। इसको हम ऑप्टिमल प्रोकैरियोटिक प्रमोटर बोलते हैं। और इनके ये जो भी हमने बातें करी minus thirty five, minus ten and start point sequences, इनसे ये मिलकर बना हुआ होता है। अब हम बात करते हैं प्रोकैरियोटिक आरएनए पॉलीमरेज के बारे में। प्रोकैरियोट्स के केस में चाहे एमआरएनए बनाना हो, टीआरएनए बनाना हो, आरआरएनए बनाना हो, इन सभी के लिए एक ही टाइप का आरएनए पॉलीमरेज होता है। और उस पॉलीमरेज की जो स्ट्रक्चर है वो कुछ ऐसी है, alpha two, beta beta prime, sigma and omega sub unit. इनमें जो बीटा प्राइम सब यूनिट है वो सबसे बड़ी सब यूनिट होती है और बीटा और बीटा प्राइम मिलके कैटालिटिक सेंटर बनाते हैं, मतलब ये एंजाइम की कैटालिटिक एक्टिविटी से रिलेटेड है। अल्फा जो सब यूनिट है इसमें कार्बोक्सी टर्मिनल डोमेन, जिसको हम बोलते हैं सीटीडी, उसका रोल भी प्रमोटर को कुछ हिस्सों को रिकग्नाइज करने में किया जाता है। Omega subunit usually alpha, beta और बीटा प्राइम की एफिशिएंसी को बढ़ाता है और सिग्मा सब यूनिट इनमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप सिग्मा सब यूनिट के अलावा बाकी की बा-, बची हुई सब यूनिट्स को कंसिडर करें तो उसको हम कोर एंजाइम बोलते हैं और सिग्मा सब यूनिट मिलने के बाद में हम आरएनए पॉलीमरेज होलो एंजाइम बोलते हैं। अगर हम बात करें कि कोर एंजाइम की फंक्शनल साइट्स कौन-कौन सी है, तो कोर एंजाइम में डीएनए अनवाइंडिंग डोमेन होगा और डीएनए रिवाइंडिंग डोमेन होगा। मतलब डीएनए अनवाइंडिंग डोमेन में जब ये एंजाइम मूव कर रहा होगा तो डीएनए को अनवाइंड करता चला जाएगा, उसकी सेंस और एंटीसेंस स्ट्रैंड को अलग-अलग कर देगा और जैसे ही उस हिस्से से गुजर के आगे जा रहा होगा पीछे से डीएनए को वापस रिवाइंड कर देगा। तो हम आसानी से समझ सकते हैं क्योंकि आरएनए पॉलीमरेज में डीएनए अनवाइंडिंग डोमेन होती है, इसको अलग से किसी हेलिकेज एक्टिविटी की ज़रूरत नहीं है। अब हम बात करते हैं सिग्मा फैक्टर के बारे में, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप कोर एंजाइम के साथ सिग्मा फैक्टर नहीं लगाइएगा तो जो आरएनए पॉलीमरेज है वो प्रमोटर रीजन को अच्छे से नहीं पहचान पाता। तो सिग्मा फैक्टर का मेनली फंक्शन क्या हुआ? सिग्मा फैक्टर का काम होता है उस कोर एंजाइम, कोर एंजाइम को, यानी आरएनए पॉलीमरेज के कोर एंजाइम को किसी पर्टिकुलर प्रमोटर के पास में लेकर जाना। जिस टाइप का सिग्मा फैक्टर होता है वो अपने कोर एंजाइम को उसी प्रमोटर पर लेकर जाता है जिसको पहचान पाता है, और वहाँ से ही जीन का ट्रांसक्रिप्शन होना शुरू होता है। ठीक है, यूजुअली सिग्मा फैक्टर तब तक ही कोर एंजाइम के साथ रहता है जब तक इनिशिएशन शुरू नहीं हो जाता। जैसे ही ट्रांसक्रिप्शन इनिशिएशन शुरू हुआ और इलोंगेशन में एंटर किया, सिग्मा फैक्टर वहाँ से रिलीव हो जाता है। ओके, तो फ्रेंड्स ये इस तरह से हमने आज बात करी कि आरएनए पॉलीमरेज और प्रमोटर जो कि ट्रांसक्रिप्शन के लिए ज़रूरी हिस्से हैं वो कैसे अपना काम करते हैं। अगले लेक्चर में हम ट्रांसक्रिप्शन की प्रोसेस के बारे में बात करेंगे prokaryotes में। Thank you so much.